नमस्कार, Prime TV के खास कार्यक्रम शख्सियत में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। अपने इस खास कार्यक्रम में हम मिलवाते हैं देश प्रदेश की उन शख्सियत से जिनकी कहानी सुनकर आपको प्रेरणा मिलती है, जिनके जीवन के सफर के बारे में हम जानते हैं और जनता तक प्रेरणादायक कहानी पहुंचाते हैं। और आज इसी कड़ी में हमारे साथ मौजूद हैं rajeshwar singh जी, जो कि बीज विकास निगम के उपाध्यक्ष हैं। आज हम जानेंगे उनके जीवन के सफर के बारे में कि कैसे उनको ये मुकाम हासिल हुआ है, जनता के बीच पहुंचे हैं और उन्होंने अब तक किन किन संघर्षों का सामना किया है। सर, हमारे इस खास कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले तो हम जानना चाहेंगे आपके जीवन की शुरुआत के बारे में, आपकी पढ़ाई कैसे हुई, आपका जो शुरुआती सफर रहा वो कितनी कठिनाइयों से भरा रहा?
देखिए, पढ़ाई मैं M A B Ed L L B polytechnic हूँ। पढ़ाई के क्षेत्र में मैं बहुत बढ़िया था, बहुत बेहतर था, लेकिन सन उन्नीस सौ चौरासी से एक दिमागी उपज हुई कि हिंदू हित के लिए कुछ कार्य किया जाए और उन्नीस सौ चौरासी से में मैं हिंदू जागरण मंच का अध्यक्ष हुआ कुशीनगर जनपद का। उसके आठ साल के बाद मैं हिंदू महासभा का जिलाध्यक्ष हुआ। पूज्य अवैद्यनाथ महाराज जी के तत्वावधान में हिंदू महासभा का गठन हुआ था और हिंदू महासभा का कार्य हमने किया काफ़ी दिन तक। उसके बाद दो हज़ार, सन 2020 से लगातार हिंदू युवाहिनी का कार्य हमने प्रारंभ किया। तेरह नौजवानों से हम लोगों ने शुरुआत किया था कुशीनगर। एक मोहन मुंडेरा घटना घटी थी, मोहन मुंडेरा कांड, तेरह वर्ष की बालिका के साथ एक पचपन साल का मुसलमान अवैध तरीके से उसके साथ पेश आता है और बच्ची का प्राणांत हो जाता है। पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज जी के पास वो परिवार आता है। महाराज जी यही कहे कि ठीक है, मैं आ रहा हूँ। और उस दलित पीड़ित शोषित परिवार के लिए महाराज जी ने जो कदम उठाया और वहीं से यह संघर्ष का कार्य प्रारंभ हम लोगों ने प्रारंभ किया था। सन 2020 हिंदू युवाहिनी का हम लोगों ने गठन किया। कुशीनगर पडरौना, कुशीनगर में पडरौना एक तहसील है, पडरौना से हिंदू युवाहिनी का गठन प्रारंभ होता है। और आज पूरे उत्तर प्रदेश में ही नहीं, चौदह प्रांतों में हिंदू युवाहिनी पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज जी के तत्वावधान में अनवरत कार्य कर रही है। राम हो या रहीम, हिंदुत्व में सुरक्षित रह सकता है, इस भाव से हम लोगों ने कार्य करना प्रारंभ किया है। और सर्वविदित है, हम किसी को उत्पीड़न, हम किसी का उत्पीड़न नहीं करते, लेकिन देश हित में, राष्ट्र हित में, समाज हित में जो कार्य करता है उसके हित के लिए हम लोग चलते हैं। और हिंदू युवाहिनी संघर्ष की कोख से पैदा हुई है और आज भी अनवरत संघर्ष के लिए मानी जाती है। और यह पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज जी का त्रय नेत्र है। हम अपनी शक्ति का प्रदर्शन हमेशा नहीं करते, लेकिन जब आवश्यकता पड़ती है, 2003 में, 2004 में, 2007 में जो इतिहास हमने लिखा है पूरे उत्तर प्रदेश के लिए, वह समाज के, के लिए प्रेरणा का स्रोत बना है। सदैव हमने एक समाज को सही दिशा दिया है, उत्तर प्रदेश को सही दिशा देने का संकल्प लिया है और वह संकल्प आज पूरा हो रहा है।
अगर आपके राजनीतिक सफर के बारे में बात करें तो उसमें कौन-कौन से उतार चढ़ाव का सामना किया आपने?
देखिए, राजनीति में हम लोगों ने तमाम संघर्ष किया है। जैसे कुशीनगर में मिसरौली कांड हुआ, जिम का दंगा हुआ, काली माता पिंडी कांड हुआ, गढ़िया बसंतपुर कांड हुआ, रामपुर धुड़खलवा कांड हुआ, हफुआ बुजुर्ग कांड हुआ। इस तरह से एक नहीं सैकड़ों घटनाएं मैं गिना दूंगा। मिसरौली कांड एक दलित परिवार के लिए प्रारंभ हुआ। हरजन और धोबी 45 गांव है, वहाँ 4000 मुसलमान परिवार है। और उस समय की स्थिति ये थी सन 2003 में कि उन गांव में कुछ अवांछित तत्वों के द्वारा उस गांव में घंटा घड़ियाल नहीं बजने दिया जाता था। केवल 45 परिवार था, हरजन और धोबी। उस गांव में घंटा घड़ियाल नहीं बजने दिया जाता था। किसी हिंदू के मृत्यु के बाद मस्जिद से उसकी लाश नहीं जाने दी जाती थी। वहाँ पूजा पाठ पर सख्त प्रतिबंध था कि पूजा पाठ हिंदू नहीं करेंगे। यहाँ तक कि हमारी दलित परिवार की माताएं बहनें जब शौच करने जाती थी उनको अपमानित किया जाता था। ये स्थिति थी वहाँ पर। वहाँ कोई डोल नहीं रखने दिया जाता था। सर्वविदित है पूरे उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक डोल कुशीनगर में रखे जाते हैं। अब पहला डोल हमने रखवाया सन 2003 में और वह रूप नहीं आना चाहिए। उसके बाद कुछ अवांछनीय तत्वों द्वारा दंगे का रूप दिया गया। चौदह गांव में कर्फ्यू लगा। पूरे उत्तर प्रदेश में सर्वविदित है, अंग्रेजी हुकूमत में भी कर्फ्यू नहीं लगा होता गांव देहात क्षेत्रों में, और चौदह गांव में कर्फ्यू लगा। साढ़े तीन सौ नौजवान, बुजुर्ग, बच्चे, चौदह सोलह महिलाएं, माताएं बहनें मेरे साथ जेल गई थी। मुलायम काका जी की जी की सरकार थी सपा की, और उस समय ग्यारह अधिकारी निलंबित हुए थे कुशीनगर में। एसपी, डीएम, सीओ, कोतवाल, एलआईओ इंस्पेक्टर, एसडीएम, कुल मिला के ग्यारह अधिकारी निलंबित हुए थे। हम लोग जेल गए थे, तीन रात तीन दिन जेल में रहे। फिर पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज जी के द्वारा धरना दिया गया, पुनः हम लोगों की रिहाई हुई, वापसी हुई। मिसरौली कांड सर्वविदित है। हम लोगों ने जो भी कार्य किया है दलित और शोषित और पीड़ित लोगों के लिए हमने संघर्ष किया है। कभी स्वयं के हित के लिए, कभी अपने हित के लिए, कभी हम लोगों ने आवाज़ न बुलंद किया, न हम लोगों ने कोई इस तरह का कार्य किया। हमने जो भी कार्य किया है, कराया है, दलित और शोषित शोषित और पीड़ित लोगों के लिए कार्य किया है। जो समाज का चौथा स्तंभ है, जिसको कोई नहीं पूछता था, केवल वोट देना और वोट में उनको इस्तेमाल करना, उसके बाद फिर उनको यथास्थिति पर छोड़ देना, इस तरह की पूर्व की सरकारें करती थी।
उनके लिए हम लोगों ने कार्य किया है। हमारे वहाँ कुशीनगर जनपद में भूख से मौतें होती थी। सन 2002 में नौ मौतें भूख से होती हुई थी। गौरी श्रीराम, बैदौली, भुईसौरा, बकरी फार्म, इन चार पांच गांव में वहाँ चूंकि मुस्लिम मुसहर बाहुल्य क्षेत्र है और मुसहर बाहुल्य क्षेत्र है, मुसहर समाज उस समय तक घोंघा और चूहा खा करके जीवन यापन करता था। आज इस विकास युग में अगर हमारा कोई भाई, कोई दलित वर्ग पीड़ित, शोषित अगर चूहा और घोंघा खाकर जीवन यापन करता है तो इससे अधिक बात क्या होगी। उसके लिए हम लोगों ने संघर्ष किया। नौ मौतें भूख से हुई हुई थी। पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज जी से बात होती है। संसद चल रहा था दिल्ली में, महाराज जी ने कहा कि नहीं ठीक है rajeshwar singh, मैं कल नहीं परसों मैं संसद छोड़ करके मैं आ रहा हूँ। पूज्य महाराज जी आते हैं, तब तक उन परिवारों को आवास, वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन, जॉब कार्ड, जो भी योजना है सरकारी, उनको उनको नहीं मालूम था कि इनसे हमको लाभ मिलना है या यो, ये योजनाएं मेरे लिए है। पूज्य महाराज जी का आगमन होता है, वह योजनाएं उनको प्रारंभ कराई जाती हैं। नौ मौतें भूख से होती हैं और पैंतीस ट्रक खाद्यान्न कुशीनगर का देवरिया में हम लोग पकड़ते हैं। ये स्थिति थी वहाँ के दलित वर्ग की। और उसके बाद पूज्य महाराज जी ने वह संघर्ष, उनके लिए संघर्ष किया। पडरौना से ये क्या कहते हैं, यहाँ तक रविंद्र नगर तक जो जिला है, जिले का हम लोगों ने जिलाधिकारी का घेराव किया। उसके बाद लगातार संघर्ष पूज्य महाराज जी के आशीर्वाद से, पूज्य महाराज जी के तत्वावधान में लगातार हम लोग दलित वर्ग के लिए संघर्ष करते रहे और आज वह चौथा स्तंभ मजबूत हुआ है। कुशीनगर में मुसहर समाज मजबूत हुआ है, गोरखपुर में बनटांगिया समाज मजबूत मजबूत हुआ है, महाराजगंज में जो बगल का जिला है कंजड़ बस्ती, कंजड़ बस्ती का समाज मजबूत हुआ है। और यहाँ तक कि पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज पहले बार जब मुख्यमंत्री होते हैं तो पहला टीकाकरण अभियान उसी मुसहर बस्ती से उन्होंने प्रारंभ किया और आज उन मुसहर के लोगों के लिए आवास, वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन, जॉब कार्ड, उज्ज्वल उज्ज्वला योजना, गैस की योजना, उनके दरवाजे तक सड़क बनी हुई है, उनको आवास हम दे रखे हैं। उनके बच्चे जो केवल चूहा और घोंघा खा करके जीवन यापन करते थे, आज वो पढ़ाई के क्षेत्र में आगे बढ़े हैं। और जो भी बड़े तबके के लोग ऐसा आराम कर रहे हैं, उन सारी मूलभूत सुविधाएं हम उनको देने का कार्य कर रहे हैं। और एक संकल्प के तहत आज मुसहर समाज मजबूत हुआ है। गोरखपुर में बनटांगिया समाज मजबूत हुआ है, महाराजगंज में कंजड़ बस्ती मजबूत हुआ है।
जी, यानी बदलाव के लिए आपने राजनीति को चुना है।
हाँ
जी, अगर आपकी एजुकेशन की बात करें तो आपने बताया कि आपने ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन सब किया है, तो ऐसे में लोग डॉक्टर, इंजीनियर और बाकी चीज़ों को चुनने की कोशिश करते हैं, बनने की कोशिश करते हैं, लेकिन आपने हिंदुओं के संघर्ष को चुना।
जी।
अब देखिए, एक, एक शुरुआती या एक भूत था मेरे ऊपर, जो भूत चढ़ा एक तरह से मान लिया जाए, और लगातार मेरे पिता डिस्ट्रिक्ट इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल थे, मेरे बड़े भैया भूमि संरक्षण इंस्पेक्टर थे, मेरे चाचा टीडी कॉलेज के प्रिंसिपल थे, बड़े चाचा यूपी कॉलेज स्टैटिस्टिक्स के हेड थे। लेकिन मेरा यह रास्ता उनसे हट के चला और मैं हिंदू समाज के लिए संकल्पित होकर के हमने कार्य प्रारंभ किया और आज स्वयं को मैं मजबूत मान रहा हूं, इसलिए कि दलित समाज आज मजबूत हुआ है। वह चौथा स्तंभ जो तब गिरे तबके लोग हैं, जो पीड़ित और शोषित लोग हैं, अगर उनके लिए हम दो कदम चलते हैं तो हमको एहसास होता है, मैं स्वयं के लिए गौरवान्वित होता हूं कि हमने कुछ किया है। और आज पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज जी के लिए पूरा उत्तर प्रदेश क्या चौथा स्तंभ मजबूत हुआ है, चाहे किसी भी जनपद में की बात आप कर लीजिए, चाहे गाजियाबाद, मेरठ, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, हरिगढ़, किन्हीं भी क्षेत्र में पूर्वांचल से पश्चिमांचल तक की चर्चा आप कर लें, हर क्षेत्र में चौथा स्तंभ दलित वर्ग मजबूत हुआ है।
आज आपको बीज विकास निगम का उपाध्यक्ष बनाया गया है, आज आप इस पद पे हैं, आप अपनी सफलता का श्रेय किसे देते हैं?
देखिए, सफलता आशीर्वाद पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज जी का हम लोगों के साथ रहता है, है और स्वयं को हम गौरवान्वित इसलिए होते हैं कि आज हम किसानों को सही बीज उपलब्ध करा पा रहे हैं। जहां किसानों की दोगुनी आय की बात हमारी सरकार कर रही है या किसानों को हम दोगुना लाभ दे रहे हैं, अच्छी उपज, अच्छी पैदावार, अच्छा बीज, अच्छा संयंत्र, यह पूरी व्यवस्था बीज विकास निगम कृषि विभाग दे रहा है। और आशा ही नहीं, में पूर्ण विश्वास है, आप देख रही हैं पूर्वांचल से पश्चिमांचल तक का किसान आज मजबूत हो रहा है और किसान मजबूत होगा तो समाज मजबूत होगा। इसलिए किसान ही एक ऐसा वर्ग है जिसका कार्य अभूतपूर्व है और उसके कार्य की परिकल्पना हम सभी लोग करते हैं। और किसान मजबूत, किसानों के हित के लिए, किसानों के सर्वांगीण विकास के लिए हमारी सरकार अनवरत कार्य कर रही है और उसी का एक हिस्सा ये हमारा निगम भी है।
जिस तरह से किसानों के हित में सरकार काम कर रही है, ज़्यादातर नेताओं को भी ऐसे ही चुना गया है जो कि खेती किसानी से जुड़े हुए हैं, जिनका परिवार भी किसानों से जुड़ा हुआ है, तो आपको क्या लगता है इससे कितना बदलाव देखने को मिलेगा और आपने कौन-कौन से योगदान दिए अभी तक किसानों के लिए?
देखिए, किसानों के लिए हम समय से बीज उपलब्ध कराते हैं, बढ़िया से बढ़िया बीज देने का संकल्प हम लेते हैं। इसीलिए निगम के सभी कर्मियों को लेकर के लगातार हर महीने में एक दो मीटिंग हम लोग कराते हैं। हर क्षेत्र में हम लोग जाने का जाते हैं, जो भी हमारे संयंत्र हैं, चाहे बनारस, चाहे मेरठ, चाहे बरेली, चाहे सहारनपुर, चाहे झांसी, कहीं भी आप जाएंगे तो कहीं भी जाने पर पहली मीटिंग हम लोग किसानों, स्थानीय किसानों की करते हैं। उनकी पीड़ा, उनकी समस्या का समाधान करने के लिए हम लोग एक मीटिंग जरूर तुरंत मीटिंग हम लोग कराते हैं कि मीटिंग करके उनकी पीड़ा को समझा जाए और जो भी उनकी दिक्कतें हैं, जो भी परेशानियां हैं, उनके समाधान के लिए अनवरत हम लोग कार्य करते हैं।
जैसा कि हम जानते हैं कि आपके ऊपर कई मुकदमे दर्ज है, आप कई बार जेल यात्रा भी कर चुके हैं, तो इसके पीछे की वजह भी जानना चाहेंगे, आखिर सबसे लंबी जेल आपको कब हुई थी?
सबसे लंबी जेल पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज जी के साथ सन सात में हुआ था। सन सात में एक हत्या हुई थी गोरखपुर में और उसको लेकर के पूज्य महाराज जी काफ़ी आक्रोशित हुए थे, इसलिए कि जब दलित की पीड़ा होती है तो वह कष्ट पूज्य महाराज जी को होता है और पूज्य महाराज जी के बार-बार कहने के बाद भी उस समय की सरकार, उस समय का प्रशासन के अंदर सुगबुगाहट नहीं होती थी कार्य करने की, और प्रतिक्रिया में पूज्य महाराज जी की गिरफ्तारी ये लोग किए और गिरफ्तारी होने के बाद हमें याद है वो सन सात चार सौ छत्तीस या सैंतीस ताजिया जले थे उस समय, और कहीं हम लोगों का कोई उसमें सहयोग नहीं रहा, क्योंकि हम लोगों का उद्देश्य था पीड़ित शोषित, अगर कोई पीड़ित है तो वो कैसे उसकी उस, उस घटित घटना का समाधान कैसे होगा, कोई कष्ट में है तो वह पीड़ा कैसे उसकी दूर हो, कैसे होगी, यह हम लोगों का एक मनोयोग से हम लोग कार्य करते थे लग करके। तो उस समय पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज जी की गिरफ्तारी होती है, कसिया में हम लोग कार्यक्रम रखे थे, कसिया से वापसी हम लोग जा रहे थे तो गोरखपुर में पूज्य महाराज जी के साथ गिरफ्तारी हुई। हम सभी लोगों को बिछिया जेल में डाल दिया गया और ग्यारह दिन के बाद पूज्य महाराज जी की रिहाई हुई, लेकिन हम लोगों के ऊपर एन एस ए लगा दिया गया, जबकि हम लोगों का कोई आपराधिक चरित्र, चरित्र नहीं है। हम लोगों ने सदैव जो भी संघर्ष किया है दलित और शोषित और पीड़ित लोगों के लिए किया है, कहीं स्वयं के लिए हम लोगों ने कोई इस तरह का दुस्साहस, कोई इस तरह का कार्य हम लोगों ने नहीं किया है। हाँ, कहीं राष्ट्र विरोधी घटनाएं घटित हुई हैं, कहीं राष्ट्र विरोधी कार्य हो रहा है तो उसका विरोध हम लोग किए हैं और करेंगे। आज भी हम लोग कर, कर, करने का संकल्प हम लोगों ने लिया। आज भी अगर कोई इस तरह की बात होती है तो हम लोग कदापि पीछे नहीं हटेंगे। गलत है तो गलत कहेंगे, सही है तो उसका सहयोग करेंगे, पीड़ित है तो उसका साथ हम देंगे, पीड़ित है, शोषित है, मजलूम है तो उसका साथ देंगे, चाहे इसके लिए एक बार नहीं सौ बार जेल जाना पड़े। जेल जाने की कोई चिंता हम लोगों को नहीं रहती है। हिंदू हित में हम लोगों का कार्य, सर्वांगीण विकास के हित के लिए हम लोग कार्य, उत्तर प्रदेश को उत्तर प्रदेश बनाने का संकल्प जो हम लोगों ने लिया है, जो पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज जी का एक अभियान है, उस अभियान के तहत हम सभी को हर वर्ग को लगने की आवश्यकता है और हर वर्ग को पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज जी के बताए रास्ते पर चलने की आवश्यकता है, तभी यह उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश बन पाएगा।
मोदी जी बार बार कहते हैं, हमारे जो अगुवा हैं, प्रधानमंत्री हैं देश के, बार बार कहते हैं सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास। यह हम तभी प्राप्त करेंगे जब मनोयोग से लग करके, एकरूपता का भाव रख करके समाज के हित के लिए हम कार्य करेंगे, चलेंगे, तो निश्चित रूप से एक अभियान के तहत वह संकल्प पूज्य मोदी जी का, आदरणीय पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज जी का पूरा होगा।
आपके ऊपर कुल कितने मुकदमे दर्ज हैं?
मुकदमे बहुत दर्ज थे, कुछ कम भी हुए हैं, अब भी तीस पैंतीस मुकदमे होंगे ही होंगे, इसकी चिंता हम लोग नहीं करते हैं। पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज जी के साथ हैं, मोदी जी के साथ हैं, वह बहुत बड़ी ताकत हम लोगों के लिए है। और अगर जीवन हम लोगों ने पाया है तो सदैव हम लोग उनके साथ रहेंगे और देश हित में, राष्ट्र हित में और चौथे स्तंभ के हित में कार्य करेंगे।
राजनीति में अक्सर एक बात जरूर कही जाती है कि पक्ष और विपक्ष दोनों की तरफ ऐसे राजनेता हैं जिनके ऊपर कई आपराधिक मुकदमे दर्ज हैं, आपके ऊपर भी कई मुकदमे दर्ज हैं, लेकिन अगर आपके मुकदमों को देखा जाए तो क्या आपको लगता है कि जो आपके ऊपर मुकदमे दर्ज हैं उनको आप सही मानते हैं? क्या आपको लगता है कि हाँ ये मुकदमे होने चाहिए थे, आपने सही काम किया इस वजह से ही या गलत काम की वजह से?
देखिए, अपराध करना और आपराधिक मुकदमा दर्ज होना और कार्य करना, इसमें फर्क होता है। एक अपराधी वह होता है जो अपराध करता है, लेकिन हम लोग हिंदू युवा वाहिनी के लोग, या मैं स्वयं को बताऊं, मैंने कभी जीवन में कोई अपराध नहीं किया है। मैंने अगर लड़ाई भी लिया है तो दलित शोषित वर्ग के लिए लड़ाई लड़ा है, जो अति कमजोर है, जिसको कोई पूछने वाला नहीं है, उसके लिए हमने लड़ाई लड़ा है। और स्वयं को मैं मजबूत भी हुआ हूँ, <coughs> स्वयं को अभिभूत अभिभूत मैं भी मैं हुआ हूँ। यह लगता है कि हमने नेक कार्य किया है, गलत हमने कहीं नहीं किया है। मेरे ऊपर एन एस ए लगा सन सात में, साढ़े चार महीने के बाद हमारी रिहाई हुई। और भी लोगों पर कार्रवाइयाँ हुई थी, क्योंकि मोदी काका, मुलायम काका की सरकार थी, सपा की सरकार थी, मुलायम काका हमारे मुख्यमंत्री थे। अब योगी जी, योगी जी को क्यों जेल में डाला गया? भाई योगी जी कोई अपराधी तो हमारे पूज्य महाराज जी हैं नहीं, वह एक पीठ के पीठाधीश्वर हैं और एक पीठाधीश्वर को आम जन के हित के लिए, दलित वर्ग के हित के लिए, सही कहने के लिए अगर जेल में डाल दिया जाता है तो उसको क्या कहा जाएगा? इससे ऊंची बात क्या हो सकती है? एक पीठ के पीठाधीश्वर को आप जेल में डाल दे रहे हैं तो उसके लिए अगर हमारे पीठ के पीठाधीश्वर हमारे गुरु अगर जेल में है तो उनके लिए तो हम लोग कुछ भी कर सकते हैं, उसके लिए तो हम लोग अपने प्राणों की आहुति भी दे सकते हैं। इसके इसलिए कि उन्हीं से हमारी पहचान है, पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज जी से हमारी पहचान है और उनके लिए हम लोग कुछ भी करने के लिए कृत संकल्पित है। इसलिए कि सदैव उनका आदेश नेक कार्यों के लिए हुआ है, गलत कार्यों के लिए कभी नहीं हुआ। उनका जब भी आदेश हुआ है नेक और अच्छे कार्यों के लिए हुआ है।
आपने इतना संघर्ष किया है हिंदुओं के लिए, समाज के लिए, सबके लिए लड़ाई लड़ी है, क्या कभी ऐसा हुआ कि आपके ऊपर कई मुकदमे हो गए, आपको जेल यात्रा, एनएसए सब लग गया? क्या कोई कठिन समय जब आपको लगा हो कि नहीं अब आप हार रहे हैं?
ऐसा कभी जीवन में नहीं आया। मैं चौदह बार जेल गया हूँ, मैं चौदह बार जेल गया हूँ। सन दो में भी एनएसए लगा था, समाप्त हुआ, सन तीन में भी लगा और सन सात में लंबी अवधि के लिए लगा। हम लोगों ने कभी पीछे मुड़ करके नहीं देखा है। समाज के हित के लिए हम लोगों ने कार्य किया है और स्वयं को हम गौरवान्वित होते हैं कि समाज के लिए हम कार्य कर रहे हैं। और इन कार्यों से, इन मुकदमों से, इन जेल की यातनाओं से, इन रासुका से हम मजबूत हुए हैं। यह स्वयं को ऐसे लगता है कि मैं मजबूत हुआ हूँ। और इस तरह का कार्य, नेक कार्य के लिए अगर हमको जाना पड़े पड़ रहा है, अच्छे कार्यों के लिए जेल जाना पड़ रहा है, अच्छे कार्यों के लिए रासुका लग रहा है, तो हम लोग करते रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं।
अपने जीवन का सबसे कठिन समय आप कौन सा मानते हैं?
जीवन का कठिन समय तो यही माना जाएगा कि जेल में रहना, लेकिन स्वयं को गौरवान्वित ये होना पड़ता है कि हमने नेक कार्य करके हम गए हैं, अच्छे कार्य करके गए हैं। यह एक गौरव का विषय होता है। हम अपराध करके नहीं गए हैं। अपराध उसको कहते हैं जो डकैती किया हो, हत्या किया हो, इन सब घटनाओं को रूप दिया हो। लेकिन नेक कार्यों में जाना, चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्लाह खां, ये लोग नेक कार्य में गए, अच्छे कार्यों में देश के लिए गए। इसलिए हम लोग सदैव देश हित में कार्य करते हैं, राष्ट्र हित में एक सोच रहती है। हमारा हर वर्ग मजबूत हो, दलित से दलित, गरीब से गरीब आदमी भी, हमारी बहन, हमारी बेटियां सुरक्षित रहें और उस भाव से हमारी सरकार कार्य भी कर रही है। आज के दिन पूरे उत्तर प्रदेश में बारह बजे रात को भी हमारी बेटी, हमारी बहन अगर सड़क पर निकलती है तो वह सही सलामत गई है, सही सलामत आएगी। पूर्व में ये स्थितियां थी, परिवार के लोग, अभी पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज जी जब पहली बार मुख्यमंत्री हुए, तमाम ऐसे परिवारों से उनके पास फोन गया कि हमारी बेटी स्कूल में जाती है पढ़ने और सही सलामत घर आएगी कि नहीं, यह चिंता पूरे परिवार को लोगों को लगा रहता था। लेकिन पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज जी के मुख्यमंत्री बनने के बाद तुरंत एंटी रोमियो स्क्वाड टीम का पहले बार उन्होंने गठन किया और वह केवल बेटी सुरक्षा, बेटी बचाओ अभियान के तहत वह एंटी रोमियो स्क्वाड टीम पूर्व में भी कार्य करती थी, आज भी वह कार्य पूरे उत्तर प्रदेश में कर रही है। बेटियों के सर्वांगीण विकास के लिए स्कूल में बेटी जाती है, स्कूल के अगल बगल में हमारी टीम रहती है, हर कॉलेज के अगल बगल में रहती है एंटी रोमियो स्क्वाड टीम। और सरकार का यह मानना है कि हमारी बेटी सुरक्षित जाए, सुरक्षित आवे। यह प्रथम वरीयता में हमारी सरकार यह कार्य कर रही है, बेटियों की सुरक्षा के लिए सही योगदान दे रही है और कार्य हो रहा है।
यूँ तो आपके जीवन में कई किस्से होंगे, लेकिन वो कौन सा किस्सा था जिसने आपको सबसे ज्यादा ठेस पहुंचाई, आपको लगा कि हाँ समाज में बदलाव की जरूरत है, ये घटना जो घटी तो ये, ये नहीं होनी चाहिए थी?
ये सन सात की घटना है। सन सात में एक दलित के लिए जब पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज ने कदम उठाया और सरकार और वहाँ का जिला प्रशासन गोरखपुर का जब यह नहीं सुन रहा था, इनकी बात नहीं मान रहा था, इनकी जो सोच थी सोच थी उनके अनुकूल चलने का प्रयास नहीं कर रहा था और जबरदस्ती राजकुमार अग्रहरी की हत्या गोरखपुर में होती है, कसिया में कार्यक्रम रखा जाता है और वापसी में हम सबकी गिरफ्तारी एक बार होती है। और द्वेषवश उस समय तो यहाँ तक सरकार ने तय किया था कि योगी जी को अन्यत्र हटा दिया जाए और उसके बाद 123 लोगों की गिरफ्तारी उस समय हुई थी गोरखपुर में। और ये था कि सात सात छः छः की टीम बना के अलग अलग जेलों में लोगों को डाल दिया जाए। हम लोग कोई राष्ट्रद्रोही तो थे नहीं। अच्छे अगर कहीं घटना घटी, प्रशासन नहीं कर रहा है कार्रवाई, तो बोलना पाप तो है नहीं। अगर हमने बोला, पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज जी ने बोला, तो पाप तो उन्होंने किया नहीं। अगर गलत है तो गलत कहना हम सबकी जिम्मेदारी है और उस पर निर्णय लेना भी हमारी जिम्मेदारी बनती है। प्रशासन नहीं सुन रहा है उसका हम घेराव करेंगे, तब भी नहीं सुनता है उसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे, तब भी नहीं सुनता है तो दंडात्मक कार्रवाई हम करेंगे पूरे समाज को लेकर के। और हम लोगों ने किया है। तमाम घेराव, धरना, प्रदर्शन, जो भी घटनाएं घटी हैं दलित और शोषित और पीड़ित लोगों के लिए ही हुआ है।
जी, आपने हिंदुओं के लिए, दलितों के लिए, पिछड़ों के लिए तो काफी काम किए, काफी लड़ाइयाँ लड़ी हैं, अल्पसंख्यकों के लिए, मुस्लिमों के लिए कौन-कौन से कदम उठाए हैं?
हर आप भी आप मेरे जिले में चलिए, हमसे ज़्यादा अल्पसंख्यक किसी के साथ नहीं है। मैं लखनऊ में भी जब आता हूँ तो यहाँ भी हम अल्पसंख्यक अल्पसंख्यक समाज मेरे साथ रहता है। शुरू से अब तक हम लोगों ने विरोध किया किसका? जो विरोधी, जो अल्पसंख्यक राष्ट्रद्रोही रहे, जो गाय बैल के तस्कर रहे, जो माफिया रहे, जो अपने को गुंडा और अपराधी समझते थे, ऐसे लोगों का हम लोगों ने विरोध किया है कहीं भी। इसीलिए हम लोगों ने कहा है राम हो या रहीम, वह हिंदुत्व में सुरक्षित रह सकता है, लेकिन अल्पसंख्यक में कुछ अपराधी तत्व, या अगर दोनों वर्ग में मान लें तो कुछ हिंदुओं में भी हो सकते हैं। अपराध अगर कोई करता है, गलत करता है, राष्ट्रद्रोही कार्यों में संलिप्त रहता है, तो उसका हम विरोध करेंगे। हमारी गौ माता, जो गौ माता पूरे जीवन भर हमको दूध पिलाती है, वो अपनी ताकत हमको देती है, उसके दूध से हम जवान बने रहते हैं।
तैंतीस करोड़ देवी देवताओं का अंश एक गौ माता में माना जाता है और उस माँ की रक्षा करना हम सभी की ज़िम्मेदारी है। उस माँ के साथ कोई अवैतनिक कार्य होता है, वह माँ उसकी गौकशी होती है, गौ तस्करी होती है, इसको हम किसी भी रूप में पूरे उत्तर प्रदेश में संचालित नहीं होने देंगे, चाहे उसके लिए कोई कुछ भी करना पड़े।
लेकिन विपक्ष तो कहता है कि जो भाजपा है वो हिंदू मुस्लिम की राजनीति करती है, दोनों में जो है नफरत फैलाती है, नफरत की राजनीति करती है।
ऐसा ऐसा कभी नहीं। विपक्ष लोग, विपक्षी लोग ये भी कहते हैं कि हिंदू युवा वाहिनी केवल दंगा करने के लिए बनाई गई थी। विपक्ष तो ये भी कहता है कि हिंदू युवा वाहिनी में केवल गुंडे और अपराधी लोग हैं। विपक्ष ये भी कहता है कि यह योगी आदित्यनाथ महाराज जी की ऐसी सेना है जो केवल अराजकता पैदा करती है। लेकिन एक भी घटना है विपक्ष आकर के खड़ा हो जाए, आकर के बैठ ले और अपनी बातों को कह दे और सुन ले, कहीं भी हिंदू युवा वाहिनी के लोगों की तरफ से, हिंदू युवा वाहिनी के नेताओं की तरफ से कहीं भी पहले अराजकता नहीं पैदा की गई है। अराजकता कहीं हुई है तब हिंदू युवा वाहिनी के लोग पहुंचे हैं और अपनी प्रतिक्रिया या प्रतिकार जो भी करना पड़ा है हम लोगों ने किया। हिंदू युवा वाहिनी अराजक तत्व नहीं है, उसकी एक नहीं सैकड़ों लाइनें मैं लिख करके दे, दे दूंगा और प्रमाण सहित दूंगा। जो भी घटना या जो भी मुकदमे हम लोगों पर किए गए हैं, मैं तो मानता हूं कि राष्ट्रहित में हम लोगों ने कार्य किया है और भी हम लोग कर रहे हैं।
तो जो देश में स्थिति है वो किसकी वजह से है?
देश में स्थिति आप बताइए कि पूरे विश्व में आतंकवादी कहीं पकड़ा जाता है तो वह मुसलमान ही क्यों होता है? एक भी हिंदू आतंकवादी क्यों नहीं पकड़ा जाता है? गलत को गलत कहने में कोई परहेज नहीं होना चाहिए। हम गलत हैं तो गलत कहिए, दूसरा गलत है तो उसकी गलती मानिए, सुनिए। अभी एक छोटी सी घटना घटी थी, पूरे भारत और पूरे विश्व का माहौल खराब करने का प्रयास किया गया है, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं था उस घटना में। जिसको बात करना हो बैठ ले, बैठ ले, समझ ले क्या होना चाहिए, क्या कहा जा रहा है। मतभेद होना चाहिए, मनभेद नहीं होना चाहिए। लेकिन जब मनभेद पैदा किया जाएगा तो स्थितियां अनुकूल नहीं होंगी और अनुकूल हम लोग रहेंगे तो अनुकूल लाने का प्रयास भी करेंगे। हम लोग स्थिति खराब नहीं होने देंगे, चाहे पूरे उत्तर प्रदेश में चाहे भारत में, कहीं भी स्थिति और माहौल जो खराब करने का प्रयास करेगा उसको हम कुचलने का प्रयास करेंगे। और किसी भी रूप में अराजकता पूरे उत्तर प्रदेश में अराजकता नहीं चलने देंगे, चाहे उसके लिए कुछ भी करना पड़े। यह हम लोगों ने संकल्प लिया है और उस संकल्प के तहत हमारी सेना, हमारी हिंदू युवा वाहिनी पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज जी के तत्वावधान में कार्य कर रही है। पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज मुख्यमंत्री हैं और पूरा उत्तर प्रदेश आज उत्तर प्रदेश बनने को संकल्पित है। हम कार्य कर रहे हैं, अपने कार्यों पर विश्वास है और आज चौथा स्तंभ मजबूत हुआ है। चौथे स्तंभ की मजबूती के लिए जिसको जिसको अछूत समझा जाता था, हम लोग उनके साथ गले मिलते हैं, उनकी थाली में खाना खाते हैं, उनकी बहन बेटियाँ खाना बनाती है, भोजन बनाती है, उनके हाथ का सना सना आटा की रोटी हम खाते हैं और अपने उनके में कोई परहेज और कोई अंतर हम नहीं समझते। सबको एक बराबर व्यवस्था और विश्वास देने का संकल्प हमारी सरकार ने किया है और वह संकल्प पूरा हो रहा है।
लोकतंत्र में सरकार के साथ साथ विपक्ष का भी मजबूत होना काफी अहम होता है। अगर केंद्र की बात करें राहुल गांधी, राज्य की बात करें अखिलेश यादव, दोनों के नेतृत्व को कैसे देखते हैं?
देखिए, अच्छे नेतृत्व करता है अखिलेश जी भी, अच्छे नेतृत्व नेतृत्व करता है राहुल जी भी। पचास पचपन साल तक उन्होंने सरकार, उनकी सरकार रही, उन्होंने कार्य किया। आज की स्थिति क्यों इस तरह की बनी हुई है कि कहीं एक सीट उनको नहीं मिल पा रहा है? स्थितियाँ क्यों उनके प्रतिकूल हो गई? जब समय था उस समय, जब समय आपके लिए था तो आपने कार्य किया नहीं। मेरा समय आया तो बैठ के देखिए, पचास साल तक, पैंतालीस साल तक उनकी सरकार थी, लेकिन कहीं न कहीं उसमें जो कमियाँ रही वो आज प्रत्यक्ष देखने को मिल रही। यही शोषित वर्ग और पीड़ित वर्ग जिसकी बात चर्चा मैं बार बार कर रहा हूं, उनको केवल वोट तक ही सीमित रखा गया, वोट लेने तक ही सीमित रखा गया और उसके बाद उनके तरफ देखा भी नहीं गया। तो कब तक स्थितियां आपके अनुकूल रहेंगी? स्थितियां तो प्रतिकूल भी रहे होंगी, क्यों नहीं होंगी? आप उनके हित के लिए नहीं चलेंगे, समय रहते हुए, समय रहते हुए आप उनकी बात नहीं मानेंगे, नहीं सोचेंगे, उनके लिए नहीं चलेंगे, नहीं कार्य करेंगे, तो स्थितियां प्रतिकूल होंगी। हम नहीं करेंगे, हमारी भी प्रतिकूल होंगी। हम उनके कार्यों पर खरे नहीं उतरेंगे, उनकी कार्य प्रणाली पर सही नहीं उतरेंगे, उनके सुख दुख की चिंता हम नहीं करेंगे, तो हमारी भी स्थिति वही हो सकती है, आज नहीं कल। इसीलिए पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज जी के आदर्शों पर हम चलने का संकल्प लेते हैं। आदरणीय मोदी जी महान व्यक्तित्व हैं, उनके आदर्शों पर चलने का हम संकल्प लेते हैं। जो उन्होंने कार्य किया है हम उसी के लिए, उन्हीं के पीछे, उन्हीं के पद चिन्हों पर चल करके राष्ट्र हित में, देश हित में, प्रदेश हित में कार्य कर रहे हैं।
जिस तरह से हमने विपक्ष की तो बात कर ली, लेकिन मौजूदा वक्त में विपक्ष एक मुद्दा बहुत तेजी से उठा रहा है, वो है महंगाई। बढ़ती महंगाई को किस तरह से देख रहे हैं, क्योंकि आपने हर समाज के लिए लड़ाई लड़ी है और इस महंगाई से कैसे अपने समाज को बचाएंगे?
देखिए, महंगाई की बात वही करते हैं जो पूर्व में कुछ नहीं किए हैं। महंगाई एक तरह से मानिए कुछ नहीं है।
गैस कनेक्शन हमने स्वास्थ्य स्वास्थ्य बीमा योजना सबके लिए हमने दिया है। गैस कनेक्शन जो दलित वर्ग, जो माताएं बहनें जिनकी आंख खराब हो जाती थी चूल्हा फूंकते फूंकते, उनके लिए हमने गैस की व्यवस्था किया है। फ्री ऑफ कास्ट राशन, गेहूं, चावल, तेल, चना, चीनी की व्यवस्था हमने पूरे प्रदेश में नहीं पूरे देश में संचालित किया है कि गरीब तबका का व्यक्ति भूख से न मरे, जो कमजोर वर्ग है अपने को कमजोर न समझे, चाहे सूखे की स्थिति आवे, चाहे बाढ़ की स्थिति आवे, हर स्थिति से निपटने का हमने संकल्प लिया है। और आज किसी भी सूरत में चूंकि विपक्ष की भूमिका कहीं भी किसी भी क्षेत्र में पूरे भारत में सराहनीय नहीं रही है, इसलिए विपक्ष को कुछ मुद्दा चाहिए और कुछ मुद्दे तो मनगढ़ंत योजना बना करके ये लोग लेकर के चल रहे हैं जो कदापि सत्य से परे है। महंगाई कहीं नहीं है, पूर्व में और आज में तुलना किया जाए तो एक प्रतिशत भी महंगाई नहीं है। जो सरकारी योजनाएं हैं, जो संचालित हमने किया है, उसके कार्य रूप में देखें, सारी व्यवस्था आपके अनुकूल है और अनुकूल होकर के चल रहा है।
आज पर्यावरण में काफी बदलाव देखने को मिल रहे हैं, कहीं बहुत ज्यादा बारिश होती है तो कहीं सूखा पड़ जाता है। आप किसान भाइयों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
देखिए, अगर कहीं सूखा है तो उस समस्या से निपटने का भी हमने कार्य करना प्रारंभ किया है। कहीं बाढ़ विभीषिका है, उससे भी निपटने का हमने कार्य प्रारंभ किया है। सर्वांगीण विकास के लिए पौधरोपण का कार्य 40 लाख पौधे एक एक जनपद में हम लगाने का हमने संकल्प किया है और वह संकल्प पूरा भी हुआ है। उत्तर प्रदेश में 75 जिले हैं और 75 जनपदों में पर्यावरण की व्यवस्था के लिए ही पौधरोपण का कार्य सरकार ने प्रारंभ किया है। एक एक जनपदों में 40 लाख पौधे लगाए जा रहे हैं। ठीक है, अगर 40 लाख नहीं लगे, 20 लाख भी लग गए, 15 लाख भी लग गए, तो एक अच्छा कीर्तिमान हम प्राप्त करेंगे जो देश हित में और समाज हित में निश्चित रूप से अच्छी व्यवस्था देगा।
जी जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम बातचीत के लिए। आज हमारे साथ rajeshwar singh जी जुड़े थे, जो कि बीज विकास निगम के उपाध्यक्ष हैं। उन्होंने अपने जीवन से जुड़े किस्से बताए, साथ ही साथ उन संघर्षों के बारे में भी बताया जो पिछड़े वर्ग से जुड़े हुए थे, दलितों से जुड़े हुए थे, हिंदुओं से जुड़े हुए थे, साथ ही अल्पसंख्यकों से भी जुड़े हुए थे। उन्होंने अपने संघर्षों के बारे में बताया, बताया कि कैसे उनके ऊपर कई मुकदमे दर्ज किए गए, किन हालातों से जूझते हुए वो आज यहाँ तक पहुंचे। साथ ही साथ उन्होंने ये भी बताया कि उन पर एनएसए भी लगा है, कई बार उन्होंने जेल यात्रा भी की है। उम्मीद करते हैं आपको उनके जीवन से जुड़ी कहानी और जो तथ्य आज सामने आए हैं कि किस वजह से उनके ऊपर इतने इल्जाम लगे, इतने मुकदमे दर्ज हुए, आपको प्रेरणा मिली होगी। अगले एपिसोड में मिलेंगे एक और शख्सियत के साथ, तब तक आप देखते रहिए Prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
जुर्म।